हरियाणा में एक तरफ जहां कुमारी शैलजा दलित समाज को लेकर सैनी सरकार को घेर रही है, तो वहीं दूसरी ओर cm saini ने दलित समाज को साधने के लिए Doom Samaj के लोगों से मुलाकात की है। दरअसल हरियाणा में सीएम नायब सैनी और रणदीप सुरजेवाला इन दिनों काफी चर्चाओं में बने हुए हैं। बीते दिनों cm saini की ओर से कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला को डूम कहे जाने के बाद मामला काफी गरमाया हुआ था। कांग्रेस लगातार इस मुद्दे पर cm saini को घेर रही है। बता दें कि बीजेपी के लिए दलित समाज काफी अहम रहा है। विधानसभा चुनाव में भी बीजेपी को जीत दिलाने में दलित समाज की अहम भूमिका रही है। तो वहीं कांग्रेस विधानसभा चुनाव में मिली हार के बाद बीजेपी को घेरने का मौका तलाश रही है, जो कि उन्हें Doom Samaj के रूप में मिल गया है। लेकिन अब इस विवाद का अंत खुद Nayab Saini ने कर दिया है। बता दें कि हरियाणा के इतिहास में चार नवंबर को पहली बार ऐसा हुआ है कि दलित Doom Samaj के प्रतिनिधि मुख्यमंत्री के अतिथि बने हैं। पहले आपको बताते हैं कि विवाद क्या था, जिसके अंत के लिए Doom Samaj के प्रतिनिधि cm saini के अतिथि बने हैं। दरअसल हरियाणा दिवस के अवसर पर cm saini जनता को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान जब cm saini ने सुरजेवाला पर बात शुरू की तो जनता के बीच से डूम शब्द का इस्तेमाल हुआ, जिस पर Nayab Saini ने भी चुटकी ली। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मोहन लाल बड़ोली से आप भी सुनिए उस दिन क्या हुआ।
सुरजेवाला जी किस प्रकार की बयानबाजी करते हैं, rahul gandhi किस प्रकार की बयानबाजी करते हैं, उसी में से जनता की आवाज़ आई, सुरजेवाला का नाम लेके आई और जनता के बीच से आई। लोगों ने जो बात को कहा और एक हंसी मजाक के लहजे में मुख्यमंत्री जी इस प्रकार की बातचीत जनता से कर रहे थे।
बता दें कि cm saini के तंज के बाद कांग्रेस ने उसे मुद्दा बना दिया, तो वहीं दूसरी ओर रणदीप सुरजेवाला ने सीएम नायब सैनी को एक्सीडेंटल सीएम तक बता दिया। मामला इतना गर्मा गया कि अब इस खींचतान को समाप्त करने के लिए बीजेपी ने बड़ा दांव खेल दिया है। दरअसल चार नवंबर को Doom Samaj के प्रतिनिधि सीएम आवास पर पहुंचे हैं, जहां cm saini ने उनका अभिनंदन किया और उन लोगों से बातचीत कर उनकी समस्याओं को भी जाना। यही नहीं, cm saini ने Doom Samaj के प्रतिनिधियों के साथ भोजन भी किया है। बताया जा रहा है कि सीएम नायब सैनी की Doom Samaj के इस मुलाकात ने विपक्ष को तगड़ा जवाब दिया है। तो वहीं दूसरी ओर ये भी बताया जा रहा है कि cm saini Doom Samaj के लोगों से मुलाकात कर इस बात का संदेश दिया है कि दलितों के प्रति cm saini के मन में कोई भेदभाव नहीं है। जिस तरह से कांग्रेस खेमा लगातार बीजेपी को दलित विरोधी बता रहा है।